Hi friends, you all are welcome on my YouTube channel my online classroom. और आज इस वीडियो में जो चैप्टर हम स्टार्ट करने वाले हैं वो है Human Environment. और ये class 7 का आपका Geography पार्ट से chapter 9 है Human Environment. और देखिए इस चैप्टर को हम notes की हेल्प से समझने वाले हैं और इस तरह की और वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और देखिए जब आप मेरे चैनल पर आते हो तो आप प्लेलिस्ट ऑप्शन पर जाया करिए, वहाँ पर आपको क्लास वाइज आपको सारे चैप्टर्स जो हैं वो मिल जाएंगे, ठीक है। तो अब देखिए notes में देखिए जो इंट्रोडक्शन है उसमें आपको समझ में आएगा कि हम इस चैप्टर में क्या पढ़ने वाले हैं। तो चैप्टर का नाम है Human Environment. तो हम ह्यूमन से रिलेटेड जो भी, जब ह्यूमन कहीं पे रहते हैं तो उनका एक अपना खुद का नेचुरल और खुद अपने द्वारा बनाया हुआ भी एक इन्वायरमेंट बन जाता है, ठीक है। तो इसमें आप वेरियस टाइप्स ऑफ सेटलमेंट्स पढ़ेंगे, ट्रांसपोर्टेशन मोड पढ़ेंगे और साथ ही कम्युनिकेशन, यानी इंसान जब एक सोसाइटी में रहना स्टार्ट करते हैं तो वो धीरे धीरे अपना खुद का एक इन्वायरमेंट, अपना पर्यावरण बना लेते हैं और जो भी चीज़ें उनको नीड होती है, जो भी चीज़ों की ज़रूरत होती है, वो उसके द्वारा अपने पूरा का पूरा जो इन्वायरमेंट है उसको बनाते हैं। तो आप कह सकते हो कि वो मैन मेड इन्वायरमेंट होता है। तो इसमें देखिए अब जो नेक्स्ट हेडिंग आ रही है और सारी इंपॉर्टेंट हेडिंग्स यहाँ पे मेंशन है, उसके अंदर का जितना भी कंटेंट है वो यहाँ पे पॉइंट्स में मेंशन है। देखिए पॉइंट्स में इजली चीज़ों को हम समझ सकते हैं और इजली लर्न भी हो जाती हैं, ठीक है। और इसमें आप डिफरेंट डिफरेंट तरह की सेटलमेंट्स के बारे में भी पढ़ेंगे कि कितनी तरह की सेटलमेंट्स होती हैं, कितने तरह के जो है ट्रांसपोर्टेशन मोड होते हैं, क्या उनके फ़ायदे होते हैं, कम्युनिकेशन क्या होता है और कम्युनिकेशन के क्या फ़ायदे होते हैं। तो वो सारी चीज़ें जो हैं इस चैप्टर का मेन पार्ट है और यहीं से देखिए आपके क्वेश्चंस भी बनेंगे। अब आते हैं meaning of settlements and towns और सिटीज़, ठीक है। तो जो सेटलमेंट्स की बात हो रही है टाउन्स में और सिटीज़ में, तो यहाँ पे देखिए हम सभी को रहने के लिए घर की ज़रूरत पड़ती है। एक घर चाहे वो झोपड़ी हो, चाहे बंगलो हो या फिर अपार्टमेंट यानी फ्लैट्स हो, तो इस तरह की जो भी हैं जहाँ पे हम रहते हैं उन्हें हम घर बोलते हैं। वो चाहे छोटा हो चाहे बड़ा हो, वो घर होता है। एक क्लस्टर ऑफ हाउसेज जो होते हैं उसको हम सेटलमेंट बोलते हैं, यानी एक साथ जो बहुत सारे घर कहीं भी आपको दिखें तो it means वो सेटलमेंट है और वहाँ ह्यूमन रहते हैं तो ह्यूमन सेटलमेंट कहते हैं उसको। A cluster may have a few huts और a number of big houses. इसके साथ ही देखिए ये चीज़ कि घर तो घर होता है, चाहे वो छोटा हो चाहे बड़ा, तो यहीं पे भी कि चाहे वो झोपड़ी क्यों ना हो, चाहे वो हट्स हो, चाहे बड़े बड़े घर हों, अगर वो क्लस्टर यानी झुंड में है, ग्रुप में है, तो उसको आप जो है सेटलमेंट का नाम देते हैं। Large clusters are called towns और सिटीज़। और यहाँ पे याद रखना जब इस तरह के लार्ज क्लस्टर्स आपको मिले, यानी लार्ज स्केल पे बहुत सारे घर एक साथ मिले, तो आप समझ जाइए कि वो टाउन्स और सिटीज़ हैं। अच्छा, ये जो ग्रोथ है, अब नेक्स्ट हेडिंग आ रही है कि जो ग्रोथ और डेवलपमेंट होती है सेटलमेंट की, वो किन चीज़ों पे, किन पॉइंट्स पे निर्भर करती है, कौन से ऐसे फैक्टर हैं जिस पे ये डिपेंडेंट है।
तो ये है देखिए सबसे पहले सही बात है कि जब ह्यूमन रहना पसंद करता है, कहीं भी घर बनाता है, तो वो कुछ चीज़ों को तो नोटिस करेगा ना कि क्या क्या चीज़ें उसको चाहिए, क्या क्या फेवरेबल कंडीशन है कि क्यों वो वहाँ पे घर बनाए, क्यों वो वहाँ पे स्टे करे, क्यों वहाँ पे वो रहे। तो इसके लिए देखिए सबसे पहली चीज़ जो ह्यूमन ढूंढता है वो है सूटेबल लैंड। बिल्कुल अगर लैंड बहुत अच्छा है, ठीक है, सूटेबल है, क्योंकि देखिए वहाँ रहना ही नहीं, वहाँ पे आपको ज़िंदगी जीनी है, तो लाइवलीहुड अपने अर्न करने के लिए, पैसा कमाने के लिए आपको कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा। अगर लैंड अच्छा है, फर्टाइल है, तो कुछ नहीं तो चलो खेती तो कर सकते हैं ना। तो सूटेबल लैंड बहुत ज़रूरी है। उसके बाद वाटर अवेलेबल होना चाहिए, पानी की कमी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि देखिए इंसान के जो बेसिक नीड्स है उसमें पानी भी आता है, तो वाटर की अवेलेबिलिटी जो है वो होनी चाहिए। खेती अगर वो करेगा तो उसके लिए इरिगेशन के लिए भी पानी की आवश्यकता पड़ेगी। तो ऐसी जगह जहाँ पे सूटेबल लैंड हो, वाटर हो, और साथ ही फेवरेबल क्लाइमेट, जो क्लाइमेटिक कंडीशन है वो भी सूटेबल होनी चाहिए, फेवरेबल होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है, बहुत बर्फ़ पड़ रही है, तो वहाँ पर खेती पॉसिबल नहीं है, ठीक है, इतनी अच्छी नहीं हो पाएगी। या ऐसा इलाका मान लीजिए जहाँ पर बारिश ही नहीं होती, तो वहाँ पर भी टेम्परेचर हमेशा हाई रहेगा और जब बारिश नहीं होगी तो फिर खेती भी पॉसिबल नहीं हो पाएगी, एग्रीकल्चर भी पॉसिबल नहीं है। तो फेवरेबल क्लाइमेटिक कंडीशन भी बहुत हद तक बहुत एक अहम रोल प्ले करती है, तो ये रिक्वायर्ड है। इसके साथ ही देखिए फर्टाइल सॉइल, जो मैंने वही चीज़ आपको पहले भी बता दी थी कि लैंड जैसे ऊपर नीचे होता है, ऊपर नीचे इन the sense कि माउंटेन्स है, प्लेटू है, ठीक है, प्लेन एरिया है, और उसके साथ ही आप मिट्टी भी तो देखोगे ना, सॉइल भी वहाँ की फर्टाइल है या नहीं। तो ये सारे फैक्टर्स जो होती हैं ये डिपेंड करते हैं कि कहाँ पर किस हिसाब से ग्रोथ हो और डेवलपमेंट होती है सेटलमेंट की। आपने कई बार देखा होगा कि कुछ एरिया में बहुत सारे लोग रहते हैं और कुछ एरियाज़ में लोग रहना पसंद नहीं करते। जैसे कि मान लीजिए डेजर्ट एरिया है तो वहाँ पे रेगिस्तान के एरिया में बहुत सारी आपको सेटलमेंट्स ह्यूमन नहीं मिलेंगे, वहाँ पे ज़्यादा लोग रहना पसंद नहीं करते, ठीक है। और कुछ एरिया में लोग रहना बहुत पसंद करते हैं, तो वहाँ पे यही चीज़ें क्यों कुछ एरिया की पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा होती है, कुछ एरियाज़ की पॉपुलेशन कम होती है। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पॉपुलेशन देखें तो ये भी अनइक्वल होता है और उसके लिए भी यही रीज़न जो है, ये जो फैक्टर्स हैं ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो अगर ह्यूमन को ये सारी सुख सुविधाएं मिलती हैं तो वो वहाँ पे रहना पसंद करते हैं उस एरिया में, और इसी वजह से वो कुछ एरियाज़ की पॉपुलेशन ज़्यादा भी हो जाती है। अब आते हैं two factors help the growth and development of settlement. तो दो फैक्टर जो बहुत हद तक मदद करते हैं जिसकी वजह से ग्रोथ होती है और डेवलप होती है सेटलमेंट्स, तो वो है फर्स्ट है देखिए फार्मर्स जो हैं had to look after their crops। जो फार्मर्स होते हैं वो अपनी फसलों का ध्यान रखते हैं और specially at the time of growing and ripening, ठीक है। और ये कौन से पीरियड ऑफ टाइम में बहुत ज़्यादा वो ध्यान रखते हैं, तो ये ग्रोइंग का टाइम जब होता है फसल के ग्रो करने का, और साथ ही राइपनिंग यानी पकने का समय जब होता है फसल का, तब। Thus they had to live close to their field, और ये वो समय होता है जब वो अपने खेतों के आसपास रहते हैं। और इसके बाद देखिए when the production of food increase, जैसे जैसे प्रोडक्शन जो होती है फूड की वो इंक्रीज होती है, जो फार्मर्स हैं had enough to feed their families even during the non cropping season. तो अगर उनकी फसल अच्छे से होती है और प्रोडक्शन अच्छा है, बढ़ा हुआ प्रोडक्शन है, तो फार्मर्स को इतना इनफ फूड मिल जाता है कि अगर आगे चल के किसी क्रॉपिंग सीजन में जब फसल नहीं हो पाती है, ठीक है, तो वो अपने फैमिली का भरण पोषण उस वाली जो एक्स्ट्रा फसल हुई थी, प्रोडक्शन जब ज़्यादा हुआ था, उससे वो भरण पोषण कर लेते हैं। Thus they stop wandering in search of food and settle down. और यही एक वजह थी कि जिसकी वजह से ह्यूमन ने फिर धीरे धीरे जो पहले नोमेडिक ट्राइब्स होती थी, जो एक जगह से दूसरी जगह हमेशा मूव करते रहते थे, बंजारे होते थे, ठीक है, शिफ्टिंग कल्टीवेशन करते थे, हमेशा एक जगह से दूसरी जगह जाते थे, तो वो चीज़ अब यहाँ बंद हो गई क्योंकि अब इंसान ने एक पर्टिकुलर एरिया पे एग्रीकल्चर सीख लिया था करना और वहाँ पे रहना उसने सीख लिया था घर बना के, ठीक है। तो खाने की तलाश में अब उन्हें बार बार भटकना नहीं पड़ता था। तो ये भी एक काफ़ी हद तक एक बहुत बड़े रीज़न है जिसकी वजह से जो ग्रोथ है और डेवलप हुई ह्यूमन की settlements. Most of the early settlements आप देखोगे तो वो रिवर वैलीज के पास ही डेवलप हुई हैं, ठीक है, नदियों के किनारे हुई हैं, नदियों के घाटियों में ही हुई हैं। इसका क्या रीज़न क्या था, तो देखिए मैंने हाईलाइटेड कर दिया। इसका रीज़न ये था कि देखिए वाटर बहुत ईजिली अवेलेबल हो जाता है और साथ ही लैंड वाज फर्टाइल, ठीक है, और जो भूमि होती थी, जो ज़मीन होती थी, वो बहुत ही फर्टाइल होती थी। तो खेती के लिए देखिए वही चीज़ है कि एग्रीकल्चर ही अर्ली ह्यूमन में जब इंडस्ट्रीज़ वगैरह तो थी नहीं, तो वो खेती ही करते थे, उसी से अपना भरण पोषण करते थे, अपनी लाइवलीहुड को अर्न करते थे। तो पानी की बहुत ज़रूरत होती है एग्रीकल्चर में, और ज़मीन भी जो है वो अगर फर्टाइल है और वो पानी की वजह से ही फर्टाइल होती है, ठीक है। तो ये सारी दो चीज़ें थी, इसकी वजह से जो है जो अर्ली ह्यूमन बींग्स थे वो रिवर वैलीज़ के पास उन्होंने अपनी सेटलमेंट्स को बसाया। अब आते हैं देखिए सबसे इंपॉर्टेंट जो अब आ रही है, देखिए मैंने जो अभी आपको बताया कि अर्ली मैन क्यों रिवर वैलीज के पास अपनी सेटलमेंट्स करते थे, तो यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है आपका। तो आप ये रीज़न दोगे क्योंकि water was readily available and land was fertile, ठीक है। इसके साथ ही आप ये भी बोलोगे कि हाँ एग्रीकल्चर में सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है पानी की, साथ ही रोज़मर्रा के जो खाना बनाना है ना, नहाना, तो कपड़े धोना, तो इन सब के लिए भी पानी की ज़रूरत पड़ती है। हाँ, तो ये सारे पॉइंट्स आप अपने आप लिखोगे। इसके बाद आते हैं टाइप्स ऑफ सेटलमेंट्स की, कितनी तरह की टाइप्स ऑफ सेटलमेंट्स होती हैं, तो याद रखिएगा यहाँ से आपके क्वेश्चन बनेंगे और आपको ये चीज़ें आनी चाहिए। और देखिए शब्दों को जो वर्ड है उसके मीनिंग से आप समझेंगे तो बहुत अच्छे से आपको याद भी हो जाएगा। अब देखिए टाइप्स ऑफ सेटलमेंट्स में जो आ रहा है वो है टेम्परेरी सेटलमेंट्स और परमानेंट सेटलमेंट्स, ठीक है। जो एक पर्टिकुलरली जो हुआ है डिवीजन जो सेटलमेंट्स का हुआ है वो किस बेसिस पे हुआ है, तो वो हुआ है टेम्परेरी और परमानेंट सेटलमेंट्स। अच्छा अब देखो आप लोग टेम्परेरी नाम से पता चल रहा है, टेम्परेरी यानी जो चीज़ें कंटिन्यू नहीं रहेंगी, ठीक है, कांस्टेंट नहीं रहेंगी, चेंज हो सकती हैं, ठीक है, तो उसको हम टेम्परेरी बोलते हैं। परमानेंट यानी हमेशा, जैसे आपका मतलब एड्रेस भी जैसे पूछा जाता है तो टेम्परेरी एड्रेस या परमानेंट एड्रेस, तो टेम्परेरी एड्रेस it means वो चेंज होता रहता है, ठीक है, 2 साल बाद, 4 साल बाद, 5 साल बाद शायद आप मूव करते हो एक जगह से दूसरी जगह, तो उसको हम टेम्परेरी बोलते हैं, ठीक है। परमानेंट यानी एक ही जगह जहाँ पे आप हमेशा छोटे से बड़े हो गए हो, बड़े से बुढ़े हो गए हो और आपने अपनी जगह लोकेशन चेंज ही नहीं करी, एड्रेस कभी चेंज ही नहीं हुआ, तो वो आपका परमानेंट एड्रेस हुआ। हाँ, तो अब यहाँ पे आपको समझना है टेम्परेरी सेटलमेंट्स, यानी जो ह्यूमंस थे यहाँ पे, जो सेटलमेंट अगर वो घर बनाते थे तो वो एक शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए ही वहाँ पे रहते थे। और यहाँ पे लिखा भी गया है कि टेम्परेरी सेटलमेंट्स जो है ऑक्यूपाई होती थी for a short period of time. और ये कहाँ पे फाउंड होती थी? ये फॉरेस्ट में, hot and cold deserts, mountains etcetera. अब आप देख भी सकते हैं कि देखिए फॉरेस्ट में कोई कैसे पूरी उम्र रह सकता है, ठीक है। हॉट और कोल्ड डेजर्ट एरिया हो वहाँ पे कैसे आप पूरी उम्र रह सकते हो, क्योंकि वहाँ पे इस तरह की सुख सुविधाएं आपको नहीं मिलेंगी। माउंटेन्स पे आप कैसे पूरे हमेशा अपनी ज़िंदगी बिता सकते हो ना, सिर्फ छुट्टियाँ मनाने आप लोग जाते हो। तो ये सारी चीज़ें आपको बता रही हैं, इस पॉइंट में ही देखिए आंसर छुपा हुआ है कि आप समझ सकते हो कि हाँ कुछ दिन तो अच्छा लगता है वहाँ पर टेम्परेरी सेटलमेंट कर सकते हैं, बट परमानेंट नहीं रह सकते। तो और यहाँ पे देखिए लोग जो रहते भी हैं थोड़े बहुत, तो वो क्या करते हैं, ठीक है। तो people living in such settlements often, तो क्या काम करते हैं वो प्रैक्टिस करते हैं हंटिंग यानी शिकार करते हैं, फूड कलेक्ट करते हैं, गैदरिंग है ना, फल फूल जो हैं, जड़ें होती हैं जंगलों में जो पेड़ पौधों की, तो वो उस चीज़ें वो लोग कलेक्ट करते हैं, फिशिंग करते हैं, शिफ्टिंग कल्टीवेशन करते हैं, है ना। ये शिफ्टिंग कल्टीवेशन मैं आपको बताई थी, एक जगह से दूसरी जगह मूव करते रहते हैं और वहाँ पर खेती करते हैं, एंड ट्रांसह्यूमेंस, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो यहाँ पे करते हैं, इस तरह के सेटलमेंट्स वहाँ पाई जाती हैं। इसके बाद आते हैं परमानेंट सेटलमेंट्स पे। तो देखिए परमानेंट सेटलमेंट्स क्या होती हैं, एक ऐसी सेटलमेंट्स जो हमेशा बहुत लंबे समय तक चलती रहे, बिग और small are developed as permanent settlements. It includes, इसमें क्या क्या आ रही है, इसमें बिल्डिंग्स आती हैं फॉर रेजिडेंशियल पर्पसेस, यानी वो घर जो रेजिडेंशियल पर्पस के इरादे से लिए गए हैं वहाँ पे लोग रहते हैं। कमर्शियल पर्पसेस यानी बिजनेस के पर्पस से ऑफिसेज वगैरह चलते हैं, स्कूल्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, ऑफिसेज हैं और अदर services. तो ये जो सेटलमेंट्स होती है हमेशा ही होती हैं। आपने देखा होगा स्कूल कहीं पे है तो वो हमेशा ही रहता है, हॉस्पिटल कहीं पे है तो वो हमेशा ही रहता है, ठीक है। और रेजिडेंशियल पर्पसेस के लिए जो हम घर बनाते हैं वो भी हमारे घर हमेशा ही रहते हैं। तो इस तरह की जो सेटलमेंट्स होती हैं उन्हें परमानेंट सेटलमेंट बोलते हैं। और यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान देने वाली बात है कि जनरली जो सेटलमेंट्स होती है उसका और आगे डिवीजन कर रहे हैं, तो ये सेटलमेंट्स का जो डिवीजन हो रहा है वो हो रहा है रूरल और अर्बन के बीच में, ठीक है। यानी फिर से देखिए परमानेंट सेटलमेंट्स में भी दो तरह के होते हैं, एक होता है आपका रूरल और एक होता है अर्बन, ठीक है। तो कंफ्यूज मत होइएगा, तो इसको ध्यान रखिएगा कि जो सेटलमेंट्स है वो फिर से डिवाइड हो रही है और वो ये दो तरह के होते हैं, रूरल और अर्बन। देखिए रूरल में भी आपको कुछ टाइप्स मिलेंगे और अर्बन में भी कुछ टाइप्स मिलेंगे, तो उसको आप ध्यान रखिएगा। तो this is based on the primary functions of the settlements. तो देखिए ये जो हमने क्लासिफाइड किया है रूरल और अर्बन का, ये किस बेसिस पे किया है, primary functions of the settlements, यानी इन सेटलमेंट्स में प्राइमरी फंक्शन किस तरह का काम होता है, ठीक है। तो काम के हिसाब से क्या वो कार्य करते हैं, फंक्शन करते हैं, उस हिसाब से यहाँ पे इसको डिवाइड किया है, क्लासीफाई किया है। तो अब आते हैं रूरल सेटलमेंट्स पे। तो देखिए रूरल सेटलमेंट्स नाम से पता चल रहा है गांव वाले इलाकों की सेटलमेंट्स की बात हो रही है। तो villages are known as rural settlements. तो रूरल सेटलमेंट्स में कौन आते हैं यहाँ पे, तो गांव में जो सेटलमेंट्स होते हैं, जो ह्यूमन रहते हैं जिस हिसाब से अपने घर बनाते हैं, तो उसको हम रूरल सेटलमेंट्स बोलते हैं। अच्छा, गांव के जो लोग होते हैं वो किस चीज़ पे ज़्यादा निर्भर होते हैं, किस तरह का काम करते हैं वो, तो वो एग्रीकल्चर यानी खेती बाड़ी का काम करते हैं और खेती से रिलेटेड जो भी काम होता है उसको करते हैं, ठीक है। बहुत सारे विलेजेस में आपने देखा होगा कि कॉटेज इंडस्ट्रीज़ भी डेवलप हो गई हैं और based on the raw material, local raw material and needs, ठीक है। तो जैसे कपास से हुआ है ना, सूत काटना, तो ये सारी चीज़ें कि लोकल जो रॉ मटेरियल उनको मिल जाता है, जैसे गुड़, अगर शुगर केन हुई है तो उससे गुड़ बनाना, जैगरी बनाना, तो इस तरह के जो है छोटा मोटा जो उद्योग है कॉटेज इंडस्ट्रीज़ वो अपने आप ही घरों में स्टार्ट कर लेते हैं। स्मॉल स्केल इंडस्ट्री होती है, इसमें ज़्यादा खर्चा, ज़्यादा बजट की ज़रूरत नहीं पड़ती, इंडस्ट्री पूरी बिल्डिंग बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। रूरल सेटलमेंट में देखें तो फ्यू हाउसेज होते हैं, लिमिटेड यूटिलिटी और सोशल services होती हैं। शेप देखें रूरल सेटलमेंट्स का तो वेरियस टाइप्स के होते हैं। तो देखिए ये चीज़ मैं आपको बताई थी कि रूरल में भी कुछ टाइप्स हैं सेटलमेंट्स के। तो अब आ गया आपका पहला रूरल के अंदर पहली सेटलमेंट और ये है कॉम्पैक्ट सेटलमेंट्स। देखिए कॉम्पैक्ट सेटलमेंट्स क्या होती हैं। कॉम्पैक्ट सेटलमेंट्स में जो हाउसेस होते हैं वो बहुत एक दूसरे से बहुत पास बने होते हैं, नैरो होते हैं और विंडिंग स्ट्रीट्स होती हैं, स्ट्रीट्स, ठीक है। और such settlements are mostly found in, और ये सेटलमेंट्स आपको कहाँ मिलेंगी, ये फर्टाइल रिवर वैलीज और प्लेन्स एरियाज में आपको इस तरह की सेटलमेंट्स मिल जाएंगी। इसके बाद आते हैं स्कैटर्ड सेटलमेंट्स। तो नाम से पता चला है स्कैटर्ड यानी बिखरी हुई, मतलब अब बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन यहाँ पे नहीं होगी। तो स्कैटर्ड सेटलमेंट्स जो है वो मोस्टली कहाँ पाई जाती हैं, फॉरेस्टेड एरियाज, हिली रीजन्स और डेजर्ट्स में पाई जाती हैं, क्योंकि यहाँ पे सुख सुविधाएं इतनी कम होती हैं और हर कोई यहाँ पे रह नहीं पाता, तो इस वजह से इन एरियाज़ में बहुत कम लोग, बहुत कम पॉपुलेशन पाई जाती है। कुछ एरिया में आपको मिल जाएंगे, फिर उसके 10 किलोमीटर बाद फिर आपको 4 लोग मिलेंगे, फिर 10 किलोमीटर बाद 5-6 लोग मिलेंगे। तो इस तरह से स्कैटर्ड बिखरी हुई सेटलमेंट्स होती है और हाउसेज जो होते हैं स्कैटर्ड होते हैं over a large area. Area बहुत होता है पर लोगों की जो पॉपुलेशन होती है वो कम होती है। लीनियर सेटलमेंट्स, यहाँ पे देखिए लीनियर सेटलमेंट्स नेक्स्ट है। और लीनियर सेटलमेंट्स जो है वो कहाँ पाई जाती है, कहाँ डेवलप होती है, तो ये रोड के किनारे और रिवर और जो कैनाल यानी जो नहरें होती हैं उनके पास, उनके किनारे किनारे बनी होती हैं। और they have rows of houses facing each other, और जैसे नदी के आजू बाजू, ठीक है, किनारों पे कह सकते हो, जैसे रोड होती है, एक बीच में रोड है और उसके सामने आमने सामने जो है घर बने हुए हैं, तो ये इस तरह से रो एकदम उसके हाउसेस बनते हैं और फेसिंग ईच अदर, एक दूसरे के सामने घर बने होते हैं। रेडियल सेटलमेंट्स में, रेडियल सेटलमेंट्स देखिए कहाँ डेवलप होती है, तो streets radiate from a common point in all directions. जो एक गली है वो एक कॉमन पॉइंट से और सारे डायरेक्शन में जब जाती है और उसी सारे डायरेक्शन में, ठीक है, जो गली गई है, स्ट्रीट गई है, वहाँ पे घर बनते जाते हैं। तो this the houses are built along the street, so गली के ही किनारे किनारे घर बनते जाते हैं। और houses in rural areas are built according to the physical environment. और देखिए ये चीज़ भी है कि हाउसेज जो बनते हैं रूरल एरियाज में वो किस अकॉर्डिंग बनते हैं, किस तरीके से बनते हैं, वो फिजिकल इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग ही बनते हैं कि किस तरीके का वहाँ पे इन्वायरमेंट है, ठीक है। जिस तरीके का फिजिकल इन्वायरमेंट होगा उसी तरह से वो घर बनते हैं, चाहे वो पक्के घर बनाएं चाहे कच्चे घर बनाएं।
फिर आते हैं अर्बन सेटलमेंट्स पे। तो देखिए हमने रूरल वाला कर लिया, उसके टाइप्स कर लिए। अब अर्बन सेटलमेंट्स में ये किस तरह से कैरेक्टराइज्ड है, तो रूरल में देखा था हमने कि एग्रीकल्चर वाले काम ज़्यादा होते थे, ठीक है, खेती बाड़ी के काम होते थे। अब अर्बन सेटलमेंट्स को हम क्लासीफाई और कैरेक्टराइज कर सकते हैं कि जहाँ पे नॉन एग्रीकल्चरल फंक्शन हो तो वो आपकी अर्बन सेटलमेंट्स हैं, यानी जहाँ पे इंडस्ट्रीज़ का काम हो, ट्रेड का काम हो, कॉमर्स का काम हो, एडमिनिस्ट्रेशन वाला काम हो, ट्रांसपोर्ट हो, यूटिलिटी services लाइक एडुकेशन हो, हॉस्पिटल्स हैं, इंटरटेनमेंट एक्सेट्रा, ठीक है। यूटिलिटी services मतलब जो बहुत ही ज़रूरत वाली चीज़ें होती हैं, जो आपको सर्विस प्रोवाइड कर रही हैं, ठीक है, और यूज़फुल services जो यूटिलाइज आप करते हो अपनी लाइफ में, आपको नीड है, जैसे एडुकेशन है वो हर किसी को नीड है, हॉस्पिटल है, तो इस तरह की जो सुविधाएं प्रदान करते हैं उनको हम यूटिलिटी services बोलते हैं। तो ये सारी जो चीज़ें और आप देख सकते हैं ये खेती से रिलेटेड नहीं है, ये नॉन एग्रीकल्चरल फंक्शंस हैं। तो जहाँ पे जिस एरिया में ये सारे काम होते हैं, ये सारे फंक्शन होते हैं, उसको हम अर्बन सेटलमेंट्स कहते हैं। तो आपको ये अच्छे से लर्न करना है क्योंकि यहीं से आपके क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। जैसे मैंने पहले बता दिया था आपको रूरल सेटलमेंट्स क्या होती है, अर्बन सेटलमेंट्स क्या होती है, फिर इनके टाइप्स भी आपको पता होने चाहिए। अब आ जाते हैं क्लासिफिकेशन, जो मैंने आपको बोला था कि क्लासिफिकेशन अर्बन सेटलमेंट्स का देखिए किस बेसिस पे है, तो ये बेसिस है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ पे, ठीक है। तो उसका वहाँ पे फंक्शन के बेसिस पे था, अब यहाँ पे क्या है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़। इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ मतलब जब हम कोई काम करते हैं तो उसके बदले हमें कुछ पैसे मिलते हैं, ठीक है। तो उस के ही डिपेंड पे, उसके बेसिस पे क्लासिफिकेशन है अर्बन सेटलमेंट्स का इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के बेसिस पे कि उन एक्टिविटीज़ को करने के बाद आपको कुछ अर्निंग हो रही है, पैसे मिल रहे हैं। तो अब आते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव टाउन्स। तो इसमें सबसे पहले जो है वो है एडमिनिस्ट्रेटिव टाउन्स। तो देखिए नाम से पता चल रहा है एडमिनिस्ट्रेटिव टाउन्स यानी एडमिनिस्ट्रेशन का सारा काम, ठीक है, कि किस तरह से पूरा जो कानून व्यवस्था है, जो सरकार है वो किस तरह से काम चलाती है, पूरी की पूरी सरकार जो है पूरे देश को संभालती है, वहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट डिसीजन लिए जाते हैं related to law and order. तो ये है आपके एडमिनिस्ट्रेटिव टाउन्स और यहाँ से ही पूरा का पूरा जो सरकार जो है अपने कामों को चलाती है। तो ये कैपिटल सिटीज़ होती हैं मोस्टली, लाइक न्यू दिल्ली है, वॉशिंगटन डीसी और कैनबरा, ठीक है। तो ये जगह जगह का आपको बताया गया है यहाँ पे। फिर आते हैं डिफेंस टाउन्स में, तो नाम से पता चल रहा है डिफेंस टाउन्स यानी यहाँ पे मिलिट्री से रिलेटेड कुछ काम होता है, ठीक है। तो डिफेंस टाउन्स में जैसे सेंटर्स ऑफ मिलिट्री एक्टिविटीज़ आते हैं लाइक मो और बैरकपुर। कल्चरल टाउन्स में नाम से पता चल रहा है कुछ कल्चरल यानी संस्कृति सभ्यता से रिलेटेड, रिलीजन से रिलेटेड। तो यहाँ पे कुछ रिलीजियस सेंटर्स जैसे अयोध्या है, मक्का है, जेरूसलेम है। एडुकेशनल सेंटर्स लाइक ऑक्सफोर्ड है, प्रयागराज है, शांति निकेतन है, ठीक है, जिसे विश्व भारती यूनिवर्सिटी भी कहते हैं शांति निकेतन को। तो ये सारे जो हैं ये कल्चरल टाउन्स के नाम से जाने जाते हैं और आपको ये चीज़ें भी समझनी होगी कि हाँ इनसे भी काफ़ी हद तक बहुत प्रॉफिट होता है।
इंडस्ट्रियल टाउन्स में आए तो इंडस्ट्रियल टाउन से समझ में आ रहा है कि जहाँ पे इंडस्ट्रीज़ बहुत ज़्यादा सेटअप होती हैं और इंडस्ट्रीज़ कह सकते हो जहाँ इंडस्ट्रीज़ होंगी तो वहाँ डेवलपमेंट भी होती है, चीप लेबर और स्किल लेबर वहाँ पे अवेलेबल होते हैं, रॉ मटेरियल अवेलेबल होता है, लोगों को काम अच्छे से मिल जाता है और प्रॉफिट भी होता है। तो इंडस्ट्रियल टाउन्स में सेंटर्स ऑफ प्रोडक्शन और मैन्युफैक्चरिंग का काम होता है, ठीक है, मैन्युफैक्चरिंग का काम होता है डिफरेंट डिफरेंट गुड्स का। और जमशेदपुर, दुर्गापुर, अहमदाबाद, रूरकेला, ठीक है, ये ओडिशा में है, पीट्सबर्ग, ये कुछ इंपॉर्टेंट जो है इंडस्ट्रियल टाउन्स है, ठीक है। तो देखिए इंडिया के नहीं कुछ बाहर के भी यहाँ पे नाम है, तो आप ये मत सोचिएगा कि यहाँ इंडिया के ही हैं ये सब। जंक्शन टाउन्स देखें तो देखिए जंक्शन टाउन्स वो टाउन्स होते हैं जो कि वहाँ से मेजर रोड्स या फिर railways का वहाँ पे कह सकते हो कि मेन स्टेशन है जहाँ से बहुत सारी ट्रेनें जाती हैं दूर दराज के इलाकों में, ठीक है। तो आप कह सकते हो कि मेन पॉइंट जंक्शन मतलब एक ऐसा एरिया, एक ऐसा पॉइंट जो औरों को जोड़ता है। तो एक ऐसा स्टेशन जो बाकी सारी कह सकते हो कि सारे के सारे सारे एरियाज़ को वो जोड़ता है, एक लिंक है और वहीं से सारी सारी ट्रेनें हमेशा जाती हैं वहाँ से, और वो एक मेन सेंटर है, ठीक है। तो जंक्शन टाउन्स जो हैं वो लोकेटेड होते हैं cross roads of major roads और railways के। और यहाँ पे देखिए मुगल सराय जो है ये इंडिया का है, शिकागो, मॉस्को, तो ये जो हैं ये जंक्शन टाउन्स हैं। और इसके बाद आते हैं रूरल अर्बन रिलेशनशिप, यानी रूरल अर्बन रिलेशनशिप कैसी है इनकी सेटलमेंट्स की। तो रूरल अर्बन जो एरियाज़ हैं वो बहुत हद तक एक दूसरे से डिपेंडेंट हैं, ठीक है। देखिए हाईलाइटेड पॉइंट पे जो वर्ड्स हैं उस पर गौर करिएगा तो आपको आंसर अपने आप मिल जाएगा। अर्बन और रूरल एरियाज़ में क्या रिलेशनशिप है, ये दोनों एक दूसरे पे डिपेंडेंट है। आप देखिए पॉइंट सब एक दूसरे से कनेक्टेड है, समझिए। फर्स्ट पॉइंट है डिपेंडेंट है, कैसे डिपेंडेंट है, ठीक है। तो आपके दिमाग में क्वेश्चन आना चाहिए कैसे डिपेंडेंट है भाई। तो डिपेंडेंट इस तरीके से है कि जो विलेज में जो हमने अच्छे से मैंने आपको बताया था कि एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ होती हैं, ठीक है, विलेज में, और टाउन्स में मैंने आपको बताया था कि इंडस्ट्रीज़ वाला काम होता है, यानी फैक्ट्रीज़ वाला काम होता है। तो अब इन दोनों को जोड़ देते हैं, इंडिपेंडेंट है तो कैसे डिपेंडेंट है, जो विलेज है आप वो खेती बाड़ी का काम करते हैं, फूड ग्रेन्स उगाते हैं, फ्रूट्स वेजिटेबल्स ये सारी चीज़ें उगाते हैं और वहाँ पे लेबर्स भी होते हैं, तो वो ये सारी चीज़ें जो हैं सप्लाई करते हैं टाउन्स में, ठीक है, शहरों में भेजते हैं। अच्छा, अब शहर वाले क्या करते हैं, वो सारी चीज़ों को बनाते हैं, मैन्युफैक्चरिंग करते हैं अपनी इंडस्ट्रीज़ में और अच्छा सा प्रोडक्ट बना के और हाई रेट पे सेल करते हैं, गाँव में भी सेल करते हैं और शहरों में भी सेल करते हैं, उससे प्रॉफिट अर्न करते हैं, ठीक है। तो इससे दोनों का फ़ायदा हो रहा है। इसके साथ ही जो टाउन्स हैं वो सप्लाई करते हैं इंडस्ट्रियल गुड्स, जो मैंने अभी बताया कि वो गुड को बनाते हैं और चीज़ों को बेचते हैं। साथ ही social and utility services provide करते हैं, गाँव में transportation देते हैं, एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ भी तो देते हैं ना विलेजर्स को। जो लोग गाँव में जिनको शायद खेती बाड़ी का काम में इंटरेस्ट नहीं है या फिर उनके पास इतना नहीं हो पा रही, ज़मीन नहीं है, इतना प्रॉफिट नहीं कमा पा रहे हैं, तो वो एक्स्ट्रा काम करने के लिए जो है शहरों में आ सकते हैं और इंडस्ट्रीज़ में वो काम करते भी। आज के टाइम देखिए तो बहुत सारे लोग जो हैं वो माइग्रेट हो चुके हैं अपने गांव के इलाकों से, उनको छोड़ के और शहरों में आते हैं, किराए पे रहते हैं और ये इंडस्ट्रीज़ वगैरह में काम की तलाश करते हैं और काम करते भी हैं। तो इस तरह से आप कह सकते हो कि हाँ, उन शहरों में इनको चीप और स्किल्ड लेबर भी मिल जाता है शहर वालों को, और साथ ही इन लोगों को काम भी मिल जाता है।
अब आते हैं नेक्स्ट पे, तो ये है ट्रांसपोर्ट। तो देखिए ह्यूमन सेटलमेंट्स का हाँ एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ट्रांसपोर्ट और communication भी। और ट्रांसपोर्ट communication जो है लाइफलाइन भी होता है किसी भी कंट्री की इकोनॉमिकल ग्रोथ के लिए, और इस वजह से ह्यूमन की भी डेवलपमेंट बहुत हद तक होती ही होती है। अच्छा, ट्रांसपोर्ट में देखिए हमें अच्छे से पता है नेटवर्क होता है, different means of transport is developed to facilitate the movement of people and goods. तो ट्रांसपोर्ट क्यों रिक्वायर्ड है? इसलिए रिक्वायर्ड है ताकि जो पीपल है और जो गुड्स है, जो सामान है, वो एक जगह से दूसरी जगह बहुत ईजिली और बहुत तेज़ी से पहुँच पाएँ। अच्छा, इसके साथ ही देखिए जो ये ट्रांसपोर्टेशन के द्वारा जो links the centers of production and consumption, जहाँ सेंटर्स हैं जहाँ पे चीज़ें प्रोड्यूस होती हैं और जहाँ कंज्यूम होती हैं, तो उन एरिया को भी वो एक दूसरे से जोड़ देते हैं। यानी फैक्ट्री जो है वहाँ पे चीज़ें बनती हैं और मार्केट में चीज़ों को अवेलेबल कराया जाता है और ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू कराया जाता है ताकि लोग आसानी से जाएँ और अपनी चीज़ों को खरीद लें। इसी तरह से अगर कंजप्शन की बात करें तो एक सिंपल एग्जाम्पल है कि जैसे मिल्क, ठीक है, तो आपको अपने घरों में मिल्क की ज़रूरत पड़ती है, तो देखिए घर में आपके डोर में ही आपको मिल्क जो है अवेलेबल ईजिली कराया जाता है, तो ये ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू होता है। प्रोग्रेस देखें, साइंस और टेक्नोलॉजी ने बहुत प्रोग्रेस करी है और इस वजह से मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट भी काफ़ी हद तक डेवलप हुआ है। हैवी लोड्स जो हैं वो ओवर लॉन्ग distances पे भी आपको जाना है कम टाइम पे भी, तो हैवी लोड्स जो है भारी से भारी जो सामान है वो भी भेजा जा सकता है। अब आते हैं टाइप्स ऑफ ट्रांसपोर्टेशन में, तो देखिए याद रखिएगा कि कितने टाइप्स होते हैं, तो रोडवेज होते हैं, railways होते हैं, waterways होते हैं, airways होते हैं। और देखिए waterways में भी दो तरह के होते हैं, इनलैंड waterways और सी रूट्स, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें हम जानेंगे। तो रोडवेज देखिए, तो रोडवेज जो है एक इंपॉर्टेंट मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट होता है और शॉर्ट distances को बहुत ईजिली कवर करता है। मेटल और अनमेटल रोड्स होती है। मेटल मतलब कह सकते हो पक्की रोड और अनमेटल मतलब कच्ची रोड, ठीक है। मेटल मतलब कह सकते हो कि जो रोड जो अच्छे से सीमेंटेड होती हैं और हर वेदर में आप यूज़ कर सकते हो, बारिश में पानी वानी नहीं भरता, कीचड़ नहीं होता वहाँ पे, तो वो मेटल रोड्स होती हैं। अनमेटल रोड्स जो कच्ची सड़कें होती हैं वो सीमेंटेड नहीं होती हैं, ठीक है, और साथ ही उनमें पानी ईजिली भर जाता है, कीचड़ होता है, तो इनको हम अनमेटल रोड्स बोलते हैं। मॉडर्न हाईवेज देखें तो वो वेल सरफेस मेटल रोड्स होते हैं और used for high speed traffic. They are wide enough, ये वाइड इनफ होती हैं जिसमें फ्री आप मूवमेंट कर सकते हो ऑफ ट्रैफिक, किसी तरह का ट्रैफिक नहीं होता, वो डायरेक्शन में मूव करते हैं, क्योंकि अगर एक सिंगल रोड होती है तो उसमें प्रॉब्लम होती है, बट इतना अगर वाइड रोड होती है तो एक तरफ से आने का एक तरफ से जाने का आराम से डायरेक्शन फिक्स हो जाते हैं, तो किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं होती, किसी तरह के ट्रैफिक नहीं होते और स्पीड में आपका काम हो जाता है, स्पीड वे में ट्रांसपोर्टेशन होता है। रोड्स देखिए तो देखिए रोड्स जो है वो बिल्ट हुई हैं इन माउंटेन्स, डेजर्ट और फॉरेस्ट एरिया में भी। ईस्टर्न यूएसए और वेस्टर्न यूरोप में डेंसिट जो है बेस्ट क्वालिटी रोड्स आपको मिल जाएंगी वर्ल्ड की। यूरोपियन रशिया जो है वहाँ पे डेंसर सबसे ज़्यादा घनी आप कह सकते हो डेंसर रोड नेटवर्क है, सबसे ज़्यादा रोड्स हैं वहाँ पे then Asiatic Russia के कंपैरिजन में। मेजर रोड लिंक देखें ऑस्ट्रेलिया का तो ये trans-continental stout highway है। Density road networks in India is one of the lowest in the world. National highway system है वो डेवलप हो रहा है, लिंक कर रहा है स्टेट कैपिटल्स को पोर्ट टाउन से, इंडस्ट्रियल टाउन से और अदर इंपॉर्टेंट टाउन से। पोर्ट टाउन यानी सी पोर्ट टाउन्स।
मनाली ले हाईवे है हिमालयाज में, is one of the highest roadways in the world. Grand Trunk Road देखिए याद रखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ग्रैंड ट्रंक रोड जिसे जीटी रोड बोलते हैं, ये जो एक ओल्डेस्ट रोड्स है इंडिया का, इसको शेरशाह सूरी ने बनवाया था। और याद रखिएगा जब ब्रिटिश इंडिया में आए थे तब उन्होंने इसका नाम जो है ग्रैंड ट्रंक रोड रखा था, जिसे जीटी रोड के नाम से जानते हैं आज भी। और ये जो रोड है ये पेशावर इन पाकिस्तान से लेकर सोनारगांव इन बांग्लादेश तक है। और यहाँ पे आप नेक्स्ट आते हैं railways पे, तो railways देखिए क्विक मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, दूर दराज के एकदम लॉन्ग distances कवर करता है और लोअर कॉस्ट में, अगर और किसी के कंपेरिजन करें तो कम दाम में ये काम कर देता है, एक्सपेंसिव नहीं होता ज़्यादा। रेल में बहुत आप कह सकते हो रॉ मटेरियल जो है इंडस्ट्रियल रीजन्स तक पहुँचाता है, साथ ही फिनिश गुड्स जो है उसको पूरी कंट्री में प्रोवाइड कराता है। और जो भी इम्पोर्ट्स और एक्सपोर्ट का काम है जो वहाँ पे भी ये सामानों को ले जाता है। फैक्टर्स देख लें जो इन्फ्लुएंस करते हैं डेवलपमेंट ऑफ railways, तो वो है relief features of the region, density of population, availability of natural resources और लेवल ऑफ इकोनॉमिक डेवलपमेंट। तो ये सारे फैक्टर्स हैं जो इन्फ्लुएंस करते हैं development of railways. Important feature क्या है railways के, तो ईजियर है, चीपर है कंस्ट्रक्ट करना railways को in the plains than in the mountains, ठीक है। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है कि माउंटेन्स में बनाने में थोड़ा सा खर्चा ज़्यादा होता है, ईजी नहीं होता, बट जहाँ प्लेन एरिया है, जहाँ पे भूमि समतल है, तो वहाँ पे ईजी भी होता है, चीपर भी होता है। इसके साथ ही स्पीड जो है रेलवे की वो दिन पे दिन बढ़ी है और मल्टीपल ट्रैक्स बनाए गए हैं, यूज़ हुआ है डीजल और इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव्स का। ब्रॉडर the gauge, ठीक है, जितना ब्रॉडर गेज होगा उसी हिसाब से जो कैपेसिटी है railways की जो लोड कैरी करने की वो भी ज़्यादा से ज़्यादा होगी। डेंस रेलवे नेटवर्क जो है एक इंडिकेट करता है प्रॉस्पेरिटी ऑफ the region, कि अगर आपकी कंट्री में एक डेंस रेलवे नेटवर्क है, ज़्यादा से ज़्यादा रेलवे लाइन है और रेल चल रही है, तो ये आप शो करता है कि हाँ आपका देश तरक्की कर रहा है, वो एरिया तरक्की कर रहा है, क्योंकि इससे आप कह सकते हो कि हाँ जब ट्रेन का इतना अच्छा सिस्टम है, रेलवे का इतना अच्छा सिस्टम है और इतना अच्छा रेलवे नेटवर्क है, तो हाँ क्योंकि बिजनेस होता होगा तभी तो नीड है इतनी रेलवे की। डेंसेट रेलवे नेटवर्क जो है जो फाउंड है होता है वो है वेस्टर्न यूरोप में और ईस्ट सेंट्रल नॉर्थ अमेरिका में। The trans Siberian railway जो है वो लॉन्गेस्ट रेलवे सिस्टम है। और यहाँ पे एक मिस्टेक हो गई तो सिस्टम की स्पेलिंग देख लीजिए, SY है, एक SY आप कट कर दीजिएगा, ठीक है, सॉरी फॉर this mistake. इसके बाद है देखिए waterways में, आप देखिए waterways में आते हैं। Waterways में दो तरह के हैं, inland waterways and sea routes. Waterways जो है वो चीपेस्ट और most widely use means of transport होते हैं, जो भारी भरकम सामान को एक जगह से दूसरी जगह ले जाते हैं ओवर लॉन्ग distances. Waterways जो होते हैं कंप्राइज, यहाँ जैसे बोला था इनलैंड और वाटरवे और सी रूट्स में होते हैं। इनलैंड waterways देखिए navigable rivers, lakes and canals, ठीक है, तो ये आती हैं इनलैंड waterways में, यानी जहाँ पे आप जहाज चला सको, ठीक है, बोट्स चला सको, उन रिवर्स, उन लेक्स में, उन कैनल्स को आप इनलैंड waterways में काउंट करोगे। सेंट लॉरेंस रिवर है वो लार्जेस्ट और बिजिएस्ट इनलैंड वाटरवे है इन the world. इसके साथ ही लार्ज रिवर्स लाइक नाइल है, अमेजन है, मिसिसिपी है, राइन है, गंगा है, ये इंपॉर्टेंट इनलैंड waterways हैं। नेक्स्ट है सी रूट्स। तो सी और सीज और oceans are used to transport goods from one continent to another, ठीक है। तो यही जो है आपको कवर करते हैं सी रूट्स। और यहाँ पे इंपॉर्टेंट सी रूट्स जो है वो नॉर्थ अटलांटिक सी रूट है, कनेक्ट करता है ईस्टर्न नॉर्थ अमेरिका और वेस्टर्न यूरोप को, और ये बिजिएस्ट रूट है इन the world का। जो जितना भी भारी भरकम सामान जो है ना एक जगह से दूसरी जगह पहुँचाना है तो ये इस तरह से बिजनेस होता है और transportation होता है। मेडिटेरियन, देखिए सेकंड पॉइंट है मेडिटेरियन और जो इंडियन ओशन रूट है वो कनेक्ट करता है countries of Europe with East Africa, South Asia और फार ईस्ट को। कैप रूट जो है बिटवीन वेस्टर्न यूरोप और the Far East, Australia and New Zealand was important है before the construction of the Suez Canal. तो स्यूज कैनाल जब तक कंस्ट्रक्ट नहीं हुई थी तो उससे पहले ये वाला रूट बहुत पॉपुलर था, बहुत फेमस था। बट जब स्यूज कैनाल जब बन गई तो थोड़ा सा ये रूट इतना फेमस पॉपुलर नहीं रहा, क्योंकि स्यूज कैनाल का उसकी वजह से डिस्टेंस बहुत कम हो गया और काफ़ी ज़्यादा जो जितने भी transportation काम था वो स्यूज कैनाल के द्वारा होने लगा। airways पे आते हैं तो airways जो है एक स्पीड के मामले आप कह सकते हो, जब भी प्रीफर करें कि स्पीड हमें बहुत जल्दी पहुंचना है कहीं तो स्पीड के मामले में नंबर 1 है। साथ ही ये एक्सपेंसिव भी है, हर कोई अफोर्ड नहीं कर पाता है। और इसके साथ ही एक प्रॉब्लम और भी है, बैड वेदर, जब मौसम ख़राब होता है, फॉग रेनफॉल होता है तो ये ऑब्स्टिकल होते हैं एयर transportation के लिए। अच्छा, airways देखिए हाँ उन इलाकों में भी पहुंच सकता है जहाँ पे रेलवे और रोडवेज नहीं पहुंच पाते, waterways नहीं पहुंच पाते, दूर दराज के इलाके हों, मोर इनएक्सेसिबल एरियाज हों जहाँ पे रोड्स railways नहीं पहुँच पाते, तो वहाँ ये पहुँच जाते हैं। हेलीकॉप्टर्स की बात कर लेते हैं, देखिए हेलीकॉप्टर्स वाइडली यूज़ होते हैं टू हेल्प पीपल। जब कोई नेचुरल डिजास्टर्स होता है तो हेलीकॉप्टर्स जो है वहाँ पे पहुँच के उनकी मदद करते हैं। आर्मी मिलिट्री देखिए तो वहाँ पे भी बहुत हेल्प करते हैं। और 2 टाइप्स ऑफ एयर services जो है वो डोमेस्टिक और इंटरनेशनल होती हैं। Domestic with in the country और इंटरनेशनल मतलब दूर बाकी फॉरेन कंट्रीज़ के लिए, ठीक है। वहाँ पे जब फ्लाइट्स होती हैं तो उसको इंटरनेशनल फ्लाइट्स बोलते हैं, इंटरनेशनल एयर services बोलते हैं। communication देख लीजिए तो communication जब हम एक दूसरे से बात करते हैं किसी भी तरीके से, जैसे अभी भी हम कर रहे हैं तो ये हमारा communication ही हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए एंशिएंट टाइम में किस तरह से समय बदलता गया, किस तरह से जो वे ऑफ communication है किस तरह से बदलता गया। तो यहाँ से जब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप ये सही बातें लिखोगे। एंशिएंट टाइम्स में देखिए जब मैसेजेस को डिलीवर करना पड़ता था तो जो होलो ट्री के ट्रंक्स होते थे और ड्रम्स होते थे उसको बीट करके, ठीक है, मैसेज को दिया जाता था। इसी तरह से बर्ड्स और एनिमल्स के थ्रू भी मैसेजेस को डिलीवर किया जाता था। बाद में पेनी पोस्ट इंट्रोड्यूस किया गया ग्रेट ब्रिटेन में, और इंडिया जो था वो फर्स्ट फ्यू कंट्रीज़ में था जो उसने इंट्रोड्यूस किया एयर मेल को, और ये कब किया 1912 में, ये आपको याद रखना है। फिर इन्वेंशन हुआ प्रिंटिंग प्रेस का, और प्रिंट के द्वारा बुक्स, मैगजीन्स, न्यूज़पेपर्स जो हैं लार्ज स्केल में छापे गए, प्रिंट करे गए। और ये आप कह सकते हो ये मास मीडिया का एक बहुत अच्छा सोर्स था, क्योंकि देखिए पर्सनल communication में तो एक दूसरे से फ़ोन वोन पे बात हो जाती है, पर्सनल communication है, लेटर हो गया, बट मास communication में क्या होता है ना, बहुत एक टाइम पे बहुत सारे लोगों से बात करना, तो वो radio, television, magazine, books, newspapers के थ्रू होता है। तो ये चीज़ यहाँ पे है कि जब इन्वेंशन हुआ रेडियो का, टेलीविज़न का, उन्होंने इंट्रोड्यूस किया वायरलेस मीडियम इन communication, और इन्हीं सबको हम मीन्स ऑफ communication कहते हैं। इंट्रोडक्शन हुआ फिर टेलीग्राफ का, केबलग्राम का, टेलीफोन का, रेडार का, और जिसकी वजह से एक एफिशिएंट सिस्टम बना communication का। सैटेलाइट्स ने भी देखिए बहुत हद तक जो है communication को ईजियर और फास्टर किया, और इसके साथ ही सैटेलाइट्स की हेल्प से वेदर फॉरकास्टिंग भी होने लगी कि किस हिसाब से मौसम रहने वाला है, तो उसके उसके लिए देखिए आपको हर जगह देखिए एयरप्लेन्स हो, चाहे वो airways के लिए हो इंफॉर्मेशन या फिर किसानों के लिए हो, किसी के लिए भी हो, तो ये फ़ायदेमंद खबरें जो हैं वो मिल जाती थी वेदर फॉरकास्टिंग की सैटेलाइट की हेल्प से। डेवलपमेंट हुआ फैक्स का, इलेक्ट्रॉनिक मेल्स का और ई मेल्स का थ्रू the internet और cellular phones. तो इसके वजह से भी आप कह सकते हो जो स्पीड थी communication की वो तो अच्छी खासी इतनी अच्छी बढ़ी है। और ये एक शो भी करता है आपका लिविंग स्टैंडर्ड इंप्रूव हुआ है, कंट्री का इकोनॉमिकल ग्रोथ जो है वो बहुत बड़ी है। तो I hope ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो इसी तरह की और वीडियोस को देखने के लिए इस चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब भी करिए।